हेलो प्यारे बच्चों कैसे हैं आप आशा है आप सब स्वस्त होंगे और आपकी पढ़ाई कैसी चल रही है बहुत बढ़िया बच्चों आज हम पाट एक दिन की बाश्चाहत का सारांस पढ़ेंगे आरिफ और सलीम दो बच्चे हैं जो हमेशा परेशान रहते हैं इस बात से नहीं कि उनके घरवाले हर समय किसी ना किसी बात पर उने टोकते रहते हैं ऐसा करो वैसा मत करो हमेशा उनकी कानों में पढ़ता रहता है बच्चों इस बात से बहुत परेशान है कि उनके घरवाले ह हमेशा उनको किसी ना किसी बात पर टोकते रहते हैं यदि बाहर चले गए तो अम्मी पूछ बैठती है कि बाहर क्यों हो अम्मी और अगर अंदर रहे तो दादी बोल उठती है बाहर जाओ यहां शोर मत मचाओ बच्चों बच्चे बहुत परेशान थे कि अंदर रहे हैं बा आइडिया वे जट अब्बा के पास पोच गए और उनके सामने दर्खास पेस्ट कर दिये एक दिन के लिए उन्हें बड़ों के सारे अधिकार दे दिये जाएं और सब बड़े छोटे बन जाएं मतलब एक दिन ऐसा कर दिया जाएं क्यों हैं तो छोटे लेकिन जैसे के साथ कर सकें बच्चों यह उपाया उन्होंने क्यों किया ताकि वो सबको समझा सकें कि हर समय की टोकटा की अच्ची चीज नहीं होती है अब ने उनकी बात मान ली और अगले दिन सुबह से बात लागू भी हो गई आरिफ ने अम्मी को जिजोड डाला जिन जोड़ना ल उठ गए अब दादी की बारी थी जैसे उन्होंने बदाम का हरीरा पीना सुरू खिया हरीरा एक ताकत वाला शर्वत होता है तो बनाया जाता है आरिफ ने नहीं रोका दादी कितना हरीरा पियंगी आप पेट फट जाएगा शाय दादी भी इसी तरे टोकती होंगी इसी प विकार उनी के पास थे खाने की मेज़ पर सलीम ने अम्मी को टोका अम्मी जरा अपने दाथ देखिए पान खाने से कितने गंदे हो रहे हैं और अम्मी के लाख कहने पर विए दाथ मान चुकी हैं मान चुकी हैं ब्रश कर चुकी हैं सलीम ने जबस्ती कंदा पकड़के उन्ह मैले कर ली है, मैले गंदे अबबा को हसी आ गई क्योंकि दोनों बच्चे बड़ों की सही नकल उतार रहे थे दस बस तरही आरिफ चलाने लगा अबबा जल्दी आफिस आई है इस बार अबबा को गुस्सा आ गया क्योंकि बच्चो बड़े फिर भी बड़े होते और छोटे बच्चों कैसी बाते सोबा नहीं देती थोड़ी देर बात खान सामा बेगम से पूछने के लिए आया कि खाने में क्या बनेगा, खान सामा कुक जो खाना बनाता है बावर्ची अमा को याद नहीं था आज उनके लिए अधिकारों का प्रयोक करना मना है उन्होंने खान सामे को आदेश देना सुरू कर दिया आलू गोष्ट सलीम तुरंत आगे बढ़ा और अम्मी के निकल उतारते बोला आज ये चीज़े नहीं बनेंगी आज गुलाब जामून और गाजर का हलुआ मीठे चावल पकाओ इस समय दादी किसी से तू तू में किये जा रही थी ओफो दादी तो सोर के मारे दिमाग पिगलाए दे रही है आरिफ ने दादी की तरहे दोनों हाथों से सिर थाम करका दादी खून का गुट पीकर रह गई जैसे दादी कहती होंगी न वैसे उन दोनों ने भी का कालिज का वक्त हो जाने पर भाई जानने का अम्मी शाम को देश से आओंगा दोस्तों के साथ फिल्म देखने जाना है खबरदार आरिफ ने आके निकाल कर उने धमकाया आरिफ बिल्कुल पापा की तरह कर रहे थे कोई जरूरतनी फिल्म देखने की इम्तियान करीब है तब ही बच्चों की नजर आपा पर पड़ी सलीम उनका गोर से मुआइना करने लगा मुआइना चेक करना इत्ती भारी साड़ी क्यों पहनी है शाम तक गारत हो जाएगी गारत खराब आज वैस सफेद वायल की साड़ी पहनना आपा ने का हमारे कॉली में अच फंक्शन है हुआ करे मैं क्या करूँ सुना नहीं अपनी नकल देखकर वैवी सर्मिंदा हो गई इस तरह आदेश देते थे एक दिन बीद गया दूसरी सुबह हो गई सलीम की आखे खली तो आपा नास्ते की में सजाय उन दोनों के उठने का इंज़ार कर रही थी अमी ने खान सामे को हर खाने के साथ एक मीटी चीज बनाने का आदेश दे दिया अब्बा का विरू का बदल गया था बच्चों उनकी एक दिन की जो बात साथ थी जो एक दिन के वो नायक बने थे उसने सब बदल दिया बच्चों अगले वीडियो में पाट पढ़ेंगे चावल की रोटिया अगर आपने हमारा चैनल लाइक से अरो शबसाइम नहीं किया तो कर दीजिए टेक केर बच्चों